कोई कठनाई नहों सके और उनके सस्ते दरों पर उनको कुर्शी निवेश के लिए रिन पराप्त हो जाए साथ में ही जो किसान इच्छुक होंगे उन सभी किसानों का प्रधानमंत्री फस्टी मीमा योजना के भीतर उनको प्यमित किया जाए जिससे आपदा की इस्तिती में यदि उनका जिससे कम बर्सा या अधिक बर्सा की वज़ा से उनकी फसल परभावित होती है तो उनको बीमा कमपनियों द्वारा भरपाई किया जा सके इस त्रिष्टी से उन्हें प्रचार पर बैंकर्स को कहा है कि वो प्रचार प्रचार करें के सी सी के लिए और इस सीजन में 40 लाग के सी सी वो कम से कम बनाए कुछ 20-22 लाग बताया था उन्होंने तो उसको बढ़ा के 40 लाग तर पहुचा में था ये 31 तारीकों बीमा की अवदी समाप्त हो जाती है हमने भारत सरकार से अन्रोद किया था और उन्होंने 10 अगस्त तक इसकी सीमा बढ़ा दी है तब किसान के पास इस बात का उसर हो गया है कि वो अभी भी बीमा वो करवा सकता है ये तो भारत सरकार के गाइड लाइन्स के उन्होंसार चलते हैं बीमा का बैंकर्स को ये चाहिए कि वो एन्पीय के भीतर न जाने पाएं और समय समय पर उनको जागरूप करते रहें दूसरी बात ये कह रहा हूं में कि वीमा ये कंपनियों के द्वारा उन्हें हर जिले के वीतर वीमा कराने के लिए प्रशार वाहन कार्याले वहाँ पर खोला जाना कार्यालियों का जन प्रत्रिदियों या जिला प्रशाशन के द्वारा उद्गाटन कराया जाना और ग्रामिड बड़े बाजारों के वीतर प्रशार किया जाना इसके लिए हमने उनको नदेशित किया है अब यह आने वारा है कि तेरा चौदा लाक हुआ था हाँ अभियान चलाएंगा तो पूरा हो जाएगा इसलिए तो अभियान चलाने की बात मैंने कुछ तीसरा चौदा जन्पज यहां पर कम बारिश हुई है पीली भीत कौसांबी जहांसी ललितपूर जालाउन हमीरपूर महोबा बादा और चित्रकूट चंदावली मिर्जापूर मौ देवरिया कुछी नगर इन चौदा जिलों के भी तर इस पर गोड़ यह जो फिगर बता रहे हैं अभी पंदर यह हम लोग जो पैंक काटता है फीड करने की तिती पंदर अगरत है तो अभी आप इस फिगर